Everyone, this is Sakshi Rajput and welcome to Udit Pharmacy. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो आप ssc pharmacist की जो vaccancy निकली है, जो जॉब्स निकली हैं, जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था 144 टोटल vaccancy निकली है आपकी pharmacist की एसएससी में, और साथ ही साथ ये सेंट्रल गवर्नमेंट जो के अंडर ये जॉब आती है, और 126 जो इसमें vaccancy है वो एलोपैथिक pharmacist की है, तो इसमें आप अपना ब्राइट फ्यूचर बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगी कि किस तरीके से आपको कहां से जाके अप्लाई करना है और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको अपने सर्च बार में आ जाना है और जैसे ही आप अपने सर्च बार में आते हैं तो यहाँ पे आपको सर्च करना है S S C dot N I C dot in 2022। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पे शो होगी। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट आपको शो होती है इस पे आपको जनरली क्लिक कर देना है, और क्लिक करने के बाद मैं आपको क्लियर यहाँ पे कर देती हूँ कि अगर आपने एसएससी में staff selection commission government of India में लॉगिन किया हुआ है, जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्टर कर देते हैं तो आपका जो डाटा है उनके पास फीड हो जाता है। अगर आप उन्हें रजिस्टर पहले से किया हुआ है तो आप यहाँ पे आईडी पासवर्ड जो आपका वहां से यूजर नेम रजिस्ट्रेशन नंबर आपको अलॉट हुआ होगा और पासवर्ड वो यहाँ पे डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन मुझे पता है कि काफी सारे स्टूडेंट ने नहीं किया होगा, यही प्रॉब्लम है। तो यहाँ से आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है, न्यू यूजर। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये इंटरफेस आपके सामने हो जाएगा ओपन। अब ये इंटरफेस जो आपके सामने ओपन होगा तो यहाँ पे आपको आधार कार्ड आपके पास है या नहीं है वो आपको फिल कर देना है। फिर उसके बाद आधार नंबर डालना है, आधार कार्ड वेरीफाई करना है, जो कि एक नॉर्मल फॉर्म में होता है। और सारी चीजें वो हैं जो कि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि आपको समझ में ना आए, सारी चीजें बिल्कुल ईजी हैं और आपसे कोरिले आपकी नॉर्मल डिटेल पूछ रहा है सिर्फ यहाँ पे, तो वो डिटेल्स आप जैसे ही फिल कर देंगे, यहाँ से कर देना है आपको सेव, और जैसे ही आप सेव करेंगे तो आपको मिल जाएगा इसका क्या रजिस्ट्रेशन नंबर, और दूसरे ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है। जैसे ही आप करते लेते हैं लॉगिन, लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऑप्शन हो जा, आ जाएगा अप्लाई नाउ का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। किसके लिए? Notice for phase 10 2022 selection post, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ से मैं बता दूं आपको अप्लाई करने में कोई भी इशू नहीं है, बिल्कुल इजी प्रोसीजर है। सबसे पहले आपकी क्वालिफिकेशन पूछेगा, अगर आप डी फार्म आपने किया हुआ है तो आपको वहां पे डी फार्म पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डी फार्म पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपसे एक्सपीरियंस मांगेगा। आप एक्सपीरियंस 2 साल का मैंडेटरी है इफ आपने डी फार्म किया है, डिप्लोमा इन फार्मेसी किया है। अब मैं बता दूं, और वो एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस जो होना चाहिए ना वो किसी मेडिकल स्टोर का आपका नहीं चलेगा। अगर आपने 2 साल किसी मेडिकल स्टोर पे भी काम किया है वो एक्सपीरियंस काउंट नहीं होगा, क्योंकि मेडिकल स्टोर से तो एक्सपीरियंस कोई भी बनवा लेगा, वहां का एक्सपीरियंस काउंट नहीं होगा। अगर आपने किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में काम किया है वो एक्सपीरियंस लगेगा। किसी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे आपने कहीं पे जॉब किया गवर्नमेंट सेक्टर में, वो एक्सपीरियंस काम किए करेगा। एकेडमिक में आपने जॉब किया है वो एक्सपीरियंस काम करेगा, बट आपका किसी मेडिकल स्टोर का एक्सपीरियंस काम नहीं करेगा। और हॉस्पिटल में आपने जॉब किया है वो एक्सपीरियंस भी यहाँ पे काम करेगा। सो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज़, जैसे ही आप यहाँ पे एक्सपीरियंस लगा देते हैं अपनी, आ, वो क्या बोलते हैं, फिल कर देते हैं कि आप डी फार्मा के कैंडिडेट हैं, तो ये सारी चीज़ें नॉर्मल जनरल इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे फिल करके रजि क्या कर लेना है, अपना फॉर्म सबमिट कर देना है। लास्ट में जाके फी आपसे मांगेगा तो वो फी भी आप पे कर दीजिएगा। अब मैं आपको बता दूं कि जो जूनियर केमिस्ट की जो जॉब्स निकली हैं, जैसे कि मैं बता दूं, सो देखिए ये कर लिया है मैंने पीडीएफ ओपन, तो इसमें कहीं ना कहीं आपको दिखेगा कि जूनियर केमिस्ट की भी इसमें जॉब है। देखिए ये है जूनियर केमिस्ट की, इसमें क्या निकली है, ये जॉब निकली है। अब इसके लिए एक pharmacist अप्लाई कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, तो मैं आपको बता दूं इसके लिए एक pharmacist अप्लाई नहीं कर सकता है। वो अप्लाई इसलिए नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें जो आपसे एलिजिबिलिटी मांगी है वो आपसे मांगी है एमएससी, उसके बाद बायोकेमिस्ट्री, उसके बाद इसमें मांगा है कि अगर आप बायोटेक्नोलॉजी से हैं तो ये एग्रीकल्चर से हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो pharmacist इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता है। ये चीज़ आप अपने दिमाग में रखिएगा। होप सो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होगी। और भी ये है कि आप अलग अलग रीजन से अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि कोई उत्तर प्रदेश से है, कोई मध्य प्रदेश से है, मीन्स आप उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों से एक साथ अप्लाई कर सकते हैं, तो नहीं, आप दोनों से एक साथ अप्लाई नहीं कर सकते हैं। कैसे कर पाएंगे? आपको लॉगिन एक जगह करना है, रजिस्टर एक वेबसाइट पे करना है, सारा डाटा उनके पास, आप दो जगह से कैसे अप्लाई कर सकते हैं? लेकिन हाँ, ये हो सकता है कि आप किसी भी स्टेट के हों लेकिन किसी भी रीजन से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, तो ये हो सकता है, ठीक है। और आपके जो भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। या फिर फॉर्म फिल करने से रिलेटेड अगर कोई कंफ्यूजन हो या फिर आपको ये लगता हो कि मैं फॉर्म ही फिल करके आपको दिखाऊं, तो वो भी मैं आपके लिए ज़रूर करके दिखाऊंगी। उसके लिए भी अगर आपको कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।